हमारे साथ दीपक सिंह हैं, गांधी परिवार के काफ़ी करीब माने जाते हैं। दीपक सिंह, आप एमएलसी भी रहे, आप गांधी परिवार के करीब हैं। मुझसे एक सवाल एक जानना आपसे चाह रहा हूं कि प्रधानमंत्री वाराणसी, अमित शाह गांधीनगर, दो बड़े नेता कहां से लड़ेंगे पता, राजनाथ सिंह लखनऊ से, राहुल गांधी कहां से लड़ेंगे, प्रियंका गांधी कहां से लड़ेंगे, ये कब पता चलेगा?
जब कांग्रेस पार्टी ने सरकार बनाई थी तब भी संशय था राहुल गांधी कहाँ से लड़ेंगे, राहुल गांधी लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे, तब भी इस बात का संदेह उत्पन्न किया गया था। राहुल गांधी जी अमेठी से चुनाव लड़े भी थे और सांसद हुए थे, देश में कांग्रेस पार्टी सरकार बनी थी। आज भी देश में भी और अमेठी में भी 2004 वाले हालात हैं। राहुल गांधी जी यकीनन अमेठी से चुनाव लड़ेंगे और यकीनन देश के प्रधानमंत्री बनेंगे, ऐसा अमेठी से आवाज़ उठ रही है। अमेठी के लोग राहुल गांधी जी को धन्यवाद देने के लिए आए हैं कि जिस तरह से आपने एक बड़ी लंबी यात्रा की देश में नफरत के माहौल के खिलाफ, आज फिर आप महाराष्ट्र तक पूरे देश की दूरी को नापते हुए मोहब्बत का पैगाम देते हुए महाराष्ट्र जा रहे हैं। तो अमेठी के लोग ये संदेश लेकर अमेठी जाना चाहते हैं कि आप अमेठी आइए, अमेठी आपके लिए तैयार है। जिस तरह से आप अमेठी को परिवार मानते हैं, वायनाड का सांसद होते हुए भी अमेठी अपनी भूल सुधारना चाहती है और हमें भरोसा है, हर अमेठी वासी को भरोसा है कि राहुल गांधी जी अमेठी से लड़ेंगे। 2004 की तरह वो अमेठी के सांसद बनेंगे, 2004 की तरह ही कांग्रेस पार्टी सरकार बनेगी, राहुल गांधी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे।
अच्छा, रायबरेली को लेकर बड़ा संशय है क्योंकि क्योंकि सोनिया गांधी अब नहीं लड़ रही हैं और उन्होंने कहा कि वहाँ जा नहीं पाती, न्याय नहीं कर पाती। आपको क्या लग रहा है प्रियंका गांधी को वहाँ से उम्मीदवारी स्वीकारनी चाहिए और आप लोग चाहते हैं?
देखिए, प्रियंका गांधी जाती रहती ना, जब सोनिया गांधी जी सांसद थी तभी प्रियंका गांधी जाती रहती थी। वहाँ घर बनाया उन्होंने भुईमऊ में बाकायदे। प्रियंका गांधी जी जब उत्तर प्रदेश की चुनाव की कमान संभाल रही थी, संगठन बना रही थी, तब भी वो उनका कैंप ऑफिस भले लखनऊ रहा हो, लेकिन उनका घर तो वहीं रुकती थी वो भुईमऊ में। तो नाता वही है जो नाता भाई और बहन के बीच में है, तो वो खुद कहते हैं वही नाता उनका अमेठी और रायबरेली के लोगों से है। तो रायबरेली के उस नाते के नाते आज रायबरेली के भी बहुत सारे लोग यहाँ आए हैं, जिला कांग्रेस कमेटी के लोग आए हैं, उन्होंने प्रस्ताव भी किया है, तो भी संदेश लेकर रायबरेली जाना चाहते हैं कि सोनिया गांधी जी के बाद प्रियंका गांधी जी के नामांकन की तैयारी कब शुरू करें और प्रियंका गांधी जी चुनाव प्रचार के लिए कब से आ रही हैं।
तो अब एक दीपक सिंह, आपसे मैं इसलिए बार बार कह रहा हूं और दर्शकों को परिचय करा रहा हूं कि आप आपको एमएलसी बनाया था और काफ़ी कम उम्र में बना दिया था। उत्तर प्रदेश में माना जाता है कि आप गांधी परिवार के एक तरह से प्रवक्ता हैं वहाँ के क्षेत्र में। तो मैं आपसे सीधा सवाल पूछता हूं कि इसमें कोई संशय अब नहीं है कि अमेठी से राहुल गांधी और रायबरेली से प्रियंका गांधी?
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से पूरा अमेठी और रायबरेली का परिवार चुनाव लड़ाने की तैयारी में है। संगठन, समाज सेवी संगठन और अमेठी रायबरेली के परिवार के लोग जो वहाँ के वोटर हैं वो तैयारी कर रहे हैं। वहाँ का खाली एक संगठन तैयारी नहीं कर रहा है, लोग तैयारी कर रहे हैं कि हम इस बार रिकॉर्ड मत से, हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड मत से राहुल गांधी जी अमेठी से और प्रियंका गांधी रायबरेली से जीते, इसकी तैयारी हो रही है।
तो दीपक सिंह कह रहे हैं कि अमेठी से राहुल गांधी और प्रियंका से रा, राय, रायबरेली से प्रियंका गांधी चुनाव लड़ेंगे और रिकॉर्ड मतों से जिता करके वहां की जनता उनको भेजेगी। कैमरामैन नीरज तिवारी के साथ अरुण सिंह, News18 इंडिया, दिल्ली।